नमस्कार न्यूस क्लिक में आप लोगों का स्वागत है आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कारेक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नजर से जो भी नतीजे आएं बिहार की राजनिती बदलाओ की दहलीज पर खड़ी है लेकिन ये बदलाओ या परिवर्तन वैसा नहीं है जैसा राजनितिक निता हर चुनाओं में वादा करते हैं जनता की जिन्दगी शायद उसी तरह से चलती रहेगी जैसे की अब चल रही है या फिर पहले से चलती आ रही है खेर सरकार जिसकी भी बने बिहार का राजनितिक कैरेक्टर क्लियरली बाइपोलर होता दिखाई दे रहा है इनकम्बेंट बीजेपी जेडियू कॉलिशन गठबंदन में भी इक्वेशन्स बदलते हुए नजर आ रहे हैं बीजेपी के नेताओं ने जनता को प्रॉमिस किया है यदी गठबंदन सत्ता में आया तो नितिश कुमार मुख्यमंत्री होंगे अगर ऐसा है सीएम बनने के बावजूट नितिश कुमार शायद सेकंड फिडल प्ले करेंगे एलाइंस के अंदर जो उनकी पहले moral authority या फिर standing थी वो अब परकरार नहीं है और अगर बिहार में चौका देने वाला कोई नतीजा आता है तो नितिश कुमार मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे और उनकी राजनितिक करियर का लगभग फुल स्टॉप लग जाएगा उस थिती में JDU के बिखरने के भी चांसेज हैं बीजेपी लेकिन बनी रहेगी अपनी जगा एक शसक्स opposition party की तौर है चाहे NDA चुनाओ जीते या हारे एलाइंस के अंदर the process of balance tilting towards the BJP has firmly begun बिहार में जो हो रहा है वे कोई नया नहीं है परन्तु हमें इस पूरी प्रक्रिया को समझना होगा पहले भी BJP एलाइंस में junior partner बनकर शुरुवात की है और बाद में दूसरे को marginalize करके primary role अदा कर लिए हैं इस process के इतिहास और BJP के strategy को हमें समझना होगा नितिश कुमार का political grounding हिंदुस्तान के socialist आंदोलन में रहा है emergency के दौरान सक्रिये हुए उनके basic commitments secular democratic politics में थे फिर उनका BJP के साथ alliance या फिर coalition को हम कैसे समझ सकते हैं या कैसे justify कर सकते हैं the answer to this question shall be a long one and will have to draw on history only then will we be able to understand why leaders like Nitish Kumar are neither new nor isolated cases exactly 30 साल पहले, October 1990 में, हार्तिय राजनिती was in the throes of events that altered its character as a nation July-August 1990 से प्रदान मंत्री विश्वनात प्रताप सिंह entered the phase of the politics of brinkmanship अपने पार्टी जनतादल में dissident forces को upstage करने के लिए उन्होंने मंडल कमिशन के recommendations को implement करने का ऐलान किया और OBC reservations शुरू कर दिये BJP उस समय National Front सरकार को बहार से या फिर outside support दे रहा था simultaneously the government was also backed by the left front इस ओड परिस्थिती में that the government was supported both from the right and the left flanks विशुनात प्रताप सिंह का जो फैसला था वो बहुत ही provocative या फिर उत्ते जग था एंटी रिजर्वेशनिस्ट मूलते अपर कास्ट के पर कई जगा तो ऐसा लग रहा था कि इंटर कास्ट फैसे हो सकती जगी बीजेपी वास अंदी हौंस अफर डिलेमा एक तरफ उनका अपर कास्ट वोट बैंक उस वो खत्रे पे पड़ा था दूसरे तरफ अगर बीजेपी मंदल कमिशन के फैसले को अपोज करती तो वाटेवर बीजेपी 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 वुड हैव कम तूर नॉट अयोध्य में 1989 में शिलान्यास प्रोग्राम की वज़ से बीजेपी और तमाम संग परिवार के तमाम और्गनाइजेशन्स ने ओल इंकमपासिंग हिंदू यूनिटी फोर्ज की थी और इसका बहुत सपोर्ट मिला था ये अब खत्रे में आ होगा कि एक तरफ तो विश्वनात पताप स्विंग ने मंडल कार्ट खेला और वहीं उसके जवाब में बीजेपी और संग परिवार के तरफ से कमंडल का पत्ता फेका गया और यह तैय किया गया कि लाल कृष्ण अडवानी सोमनाथ से लेके अयोध्या तक रत यात्रा करे 25 सेप्टेंबर 1990 को बहुत धूमधाम के साथ लाल कृष्ण अडवानी सोमनाथ से निकले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उस समय बीजेपी के गुजरात यूनिट के और्गनाइजिंग सेक्रेटरी थे मोदी को गुजरात लेग को कोडिनेट करने करी रेस्पॉंसिबिलिटी दी गई थी उन्होंने गुजरात के पीरिड में शुरू से लेके तिल दी एंड अव गुजरात उन्होंने बजरंगदल को मोबिलाइज किया यात्रा में शामिल होने कुछ नोटेट स्कॉलर और राइटर एजी नूरानी ने अपने किताब इसमें उन्होंने लिखा है कि बजरंगदल प्लेड प्लेड अडवानी जात्रा वॉलेंटियर्स ओफर्ड हिम अकप अफ ब्लॉट अस प्रूफ दियर कमिट्मिट्मिट्मिट्मिट्मिनल राइट्स बोक आउट इन मनी प्लेस लगभग 20-22 दिन के बाद यात्रा दिल्ली पहुंची वीपी सिंग के साथ एक और्डिनेंस के बारे में निगोशियेट करना था अयोध्या को लेकर नेगोशियेशन्स फेल हो गए अडवानी फिर चले गए 23 अक्तोबर 1990 को अडवानी को लालू यादव की सरकार ने समस्तिपूर में एरेस्ट कर लिया द्यूरिंग दी यात्रा जैसा प्री डिसाइड़ था अटल विहारी वाजपे राश्ट्रपती आर वेंकट रमन को जाके इन्फॉर्म कर दिया कि बीजेपी अब सरकार को और सपोर्ट या समर्थन नहीं करेंगी विश्वनाथ प्रताप सिंग माइनॉरिटी में आ गए औ साथ नविंबर 1990 को उन्होंने रिजाइन कर दिया वीपी सिंग प्रधानमंत्री ग्यारा महिने ही रहे परन्तु उस पीरियड में बीजेपी ने हिंदुस्तान के पोलिटिकल स्टेज पर अपनी पर्मनेंस सिक्योर कर दिया 1989 के चुनाओ के पहले, BJP was just a marginal force. It had only two members in Lok Sabha and in state assemblies also उनके पास कोई जादा मेंबर नहीं थे. All parties which were committed to an inclusive and democratic India compromised with a communal party because they were driven by anti-congressism. I am talking about the 1989 election. For these parties, no price was high enough to vote out Rajiv Gandhi and the Congress party. But the cost for the nation and on our polity was huge. BJP को राजनितिक मान्यता 1989 के चुनाओ से मिला. एक समय जिस party को पराया माना जाता था, उसको ultimately legitimacy मिल गई. अपने ही शर्तों पे अपने politics को play करते हुए. नितिश कुमार उस वक्त बिहार के बाढ़ लोकसभा कॉंस्ट्वेंसी से लोकसभा के सदस्य थे. Private conversations में विशुनात प्रताप सिंह हम जैसे पत्रकारों के साथ बात करते हुए बोलते थे, कि आप लोग लालू यादव में बहुत promise देखते हैं. But mark my words, नितिश कुमार has it in him to be the dark horse. 1989 से 1990 पहला period नहीं था, जब left of center और centrist parties ने BJP या फिर पूरे संग परिवार को उनकी mainstreaming करने में बहुत महत्तपूर्ण role play किया. ये बात सही है कि महात्मा गांधी के हत्या के बाद संग परिवार को political untouchable बहुत लंबे समय के लिए माना जाता था. भारतिये जंसन का गठन पहले लोकसभा के चुनाओं के पहले किया गया था. परंतु party को ज्यादा सीटे नहीं आई थी. politically two, बाकी parties उनको isolate करके रखती थी. जंसन की राजनितिक एकांत को खतम करने के लिए दीन दिया लुपादियाय ने बहुत कोशिश और प्रयास किये. उनको सफलता एप्रिल 1964 में मिली जब राम मनोहर लोहिया को उन्होंने कन्विंस कर दिया कि उन दोनों को एक joint political statement जारी करना चाहिये. Statement, जारी हुआ मुद्दे काई थे. From the joint opposition to the Congress Party's stand on nuclear disarmament to demands for formation of an Indo-Pak Confederation. Sajha बयान में दो विवाद आस्पत बिंदू थे. First, guaranteeing the protection and life and properties of Hindus in Pakistan is the responsibility of the government of India. Second, the assertion that the existence of India and Pakistan as two separate entities is an artificial situation. यह तो अखंड भारत के concept को ही दोहरा रा था. तो कैसे lawyer ने उसको accept किया? दूसरी बात, उन्होंने जो Indian government की responsibility for Hindus in Pakistan जो बोला, यह तो शामा प्रशाद मुखजी का old position था. इसी कारण वो नहरु cabinet से अलग हुए थे 1950 में. और अल्टिमेटली जाकर उन्होंने RSS के साथ collaborate करकर जनसंग का गठन किया था. दीन दियाल उपाधियाय के प्रयास में नाना जी देशमुक ने काफी मदद की थी. 1963 में उन्होंने डॉक्टर लोहिया को कानपूर के एक RSS शिविर में आमन्त रित किया. डॉक्टर लोहिया चले गए. उनको जब पूछा गया आप वहां क्यों गए तो उन्होंने कहा मैं इन सन्याचियों को ग्रिहस्त बनाने जा रहा था. मजाख में टाल दिया इस पूरे इतने सीरियस इशू को. बात लेकिन इतनी सरल नहीं थी. In their goal of criticizing the government and Nehru, the socialists led by Dr. Lohia were willing to join forces with parties which professed a communal ideology. Mind you, organizer, the weekly organ of the Sangh Parivar or the RSS, ने कुछ साल पहले, during the Dindyal Upadhyay Centenary Celebrations, एक editorial लिखा था. Upadhyay is to BJP what Mohandas Karamchand Gandhi was to the Congress. 1967 के आम चुनाओ के बाद कई स्टेट्स में क्लियर वर्डिक्ट नहीं आया. State assemblies were badly hung in these places. In states में, Jansang के साथ बाकी political parties दे सम्युक्ष विधायक दल्क के coalition सरकारों का गठन किया. Jansang की further mainstreaming and the political legitimizing of its fountainhead, the RSS, happened during the Janata Party years between 1977 and 1980. 1977 के चुनाओ के बाद Congress O, भारतिये लोगदल, प्रजा Socialist Party, सम्युक्ष सोचलिस्ट पार्टी, Congress for Democracy और जनसंग इन सब ने अपनी पुरानी आइडिन्टिटी को छोड़ जनता पार्टी में मर्ज हो गए. सरकार लेकिन ज्यादा दिन नहीं चली। कॉलाप्स का मुख्य कारण दूल मेंबर्शिप का इशुस था। The demand of a section of the Janata Party was that former Jansang members must snap ties with the RSS. लेकिन ये दिमांड सिर्फ दिखावा था। 1979 के जनता पार्टी स्प्लिट के लगभग एक दशक बार कई नेता चिनों ने डूल मेंबर्शिप का मुद्दा उठाया था। उन्ही ने जन्संग के नए अफ्तार बीजेपी या भारती जनता पार्टी के साथ हाथ मिलाया। लोकसभा चुनाओं में किस तरह से जनता दल ने बीजेपी के साथ एलाइंस बनाया। उसके बारे में तो मैंने कहा ही आपको पहले। लेकिन गुजरात में चिमन भाई पटेल ने बीजेपी के साथ कॉलिशन गवर्मेंट बनाई। लेकिन बीजेपी ने धीरे धीरे उनको कमजोर कर दिया और इवेंचुली इट बिकेम दॉमिनेंट पार्टी इन दे स्टेट। आप सब जानते हैं किस तरह से बीजेपी का हेजिमनी आज भी मुजरात में बरकरार है। वही इतिहास शायद आज बिहार में दौराया जा रहा है। नितिश कुमार को सुर्शाशन बाबू के तौर पर शायद ही कम लोग याद रखेंगे। Instead, he may well be recalled as a man who facilitated the emergence of the BJP as one of the two principal parties in a bipolar quality and in a bipolar state. हमारा आज का कारेक्रम देखने के लिए धन्यवाद। जैसा मैं पहले भी request करता हूँ कि आप हमारा कारेक्रम और News Click के तमाम कारेक्रमों को सोशल मीडिया में जितना हो सकता है शेयर करें लाइक करें ताकि इस तरह का एक alternative viewpoint ही आपके सामने आता रह सकता है। नमस्कार। झाल